एक बहुत इंटरेस्टिंग बात आपको बताता हूँ। 2016 की बात है ना, 2016 की। 2016 में एक टाइम ऐसा था जब फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों के टेस्ट पेपर जो है ना वो मेरे को ही रेडी करने पड़ते थे। चार पांच पेपर ऐसे थे जो मैंने ही बनाए थे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के। तो मैं क्या करता था कि जैसे 2011 का पेपर लिया NEET वाला, ए I P M T वाला, उसकी फिजिक्स ले ली, फिर 13 वाला लिया उसकी बायोलॉजी ले ली, है ना, और 17 वाला पेपर लिया, चलो ठीक है, 12 वाला लिया उसकी बायोलॉजी ले ली, है ना, ऐसे करके मिक्स कर दिया सबको। मैं तो चेक कर रहा था कि आप कितने ध्यान से सुन रहे, मिक्स कर दिया ना। उसके बाद जब स्टूडेंट्स का टेस्ट लेते थे तो उसमें से भी कोई स्टूडेंट ऐसा नहीं होता था जो पूरे मार्क्स लिया था। एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होता था जो पूरे मार्क्स लाता था उसमें। और जिस स्टूडेंट का फर्स्ट रैंक आता था उस टेस्ट में जो मार्क्स आते थे, एक बच्ची थी शबनम उसका नाम था, अभी एसएमएस में है, तो उसके मार्क्स 610 के आसपास आते थे। आजकल 600 नंबर बहुत कॉमन हो गया भाई, उस वक्त 600 नंबर लाना कोई छोटी मोटी बात नहीं थी। सब मेंटेलिटी का गेम है। 600 नंबर कॉमन क्यों हो गया? क्योंकि सबकी मेंटेलिटी ऐसी है कि अब तो 600 तो लाने ही लाने हैं। तो जब उसने मेन एग्जाम दिया, जब उसने मेन एग्जाम दिया तो उसके मार्क्स उतने ही रहे जितना कि उसका प्रीवियस ईयर पेपर्स में जो स्कोर था उसका एवरेज था। और वो एकमात्र स्टूडेंट थी जिसके बायोलॉजी में बहुत बार टेस्ट में पूरे में से पूरे आते थे। और टेस्ट कहाँ से बना हुआ था? पूरा का पूरा पुराने सालों के पेपर से। वो एकमात्र स्टूडेंट थी। बाकी स्टूडेंट साल भर से तैयारी कर रहे थे, उसके बाद भी कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं था जो पूरे में से पूरे ला पाता था। तो एट the end क्या हुआ, परफॉर्मेंस उसी की फाइनल एग्जाम में आई जो पहले परफॉर्म कर रही थी। उसके अलावा मेरे एक सीनियर थे, ये बात मैं बहुत बार बताता हूं कि मेरे एक सीनियर थे 2010 बैच से, राम अवतार नाम था उनका। तो वो मुझे कहते थे कि मेरा जो है वो पांचवें छठे ड्रॉप में सिलेक्शन हुआ, इवन उससे भी ज़्यादा ही कुछ ड्रॉप ईयर्स रहे होंगे, क्योंकि जब वो आए थे कॉलेज में तो वो काउंसलिंग में उनके बच्चे भी उनके साथ में थे।
तो वो मुझे कह रहे थे कि इस बार मैं सेलेक्ट हुआ हूँ, और इसलिए सेलेक्ट हुआ हूँ क्योंकि मैंने लास्ट ईयर, मतलब जिस साल वो सेलेक्ट हुए उससे पहले मैंने सिर्फ पुराने दस सालों के पेपर को दस बार किया है। हमारे में से नाइन्टी परसेंट लोग ऐसे हैं जो ज़माने भर के रिसोर्सेज के लिए ट्राई करते रहते हैं कि मैं कौन सा कंटेंट पढ़ूँ, मैं किस इंस्टीट्यूट की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करूँ, मैं ऑनलाइन ज्वाइन करूँ कि ऑफलाइन ज्वाइन करूँ, जबकि जो उनके पास में खुद के पास कंटेंट है उसको हमेशा इग्नोर करते हैं। और प्रीवियस ईयर सॉल्व करने का मतलब ये है कि आपके पास में जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन में चार ऑप्शन है, एक उसका आंसर है, बाकी तीन जो, तो बायोलॉजी और केमिस्ट्री में जो थ्योरेटिकल पोर्शन है उसमें बाकी के तीन ऑप्शन गलत क्यों हैं, या बाकी के तीन ऑप्शन किस चैप्टर के हैं, या बाकी के तीन ऑप्शन के बारे में आपको क्या आता है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं देखता हूँ बच्चा जब बायोलॉजी सॉल्व कर रहा होता है प्रीवियस ईयर्स में तो उसका फोकस सिर्फ उस ऑप्शन पे होता है जो आंसर है, उसको बाकी के तीन ऑप्शन से कोई मतलब नहीं है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप बाकी के तीन ऑप्शंस का इक्वली ध्यान रखें, उन्हें इक्वली इंपॉर्टेंस दें। अगर आप उन तीनों ऑप्शंस को भी प्रॉपरली ऑब्जर्व कर रहे हैं, उन्हें प्रॉपरली देख रहे हैं, उनके बारे में भी डेटा इकट्ठा कर रहे हैं, उनके बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन है, आपको पता है कि तीन ऑप्शन गलत क्यों हैं और ये सही क्यों है, तो आप इफेक्टिवली पुराने सालों के क्वेश्चन कर रहे हैं। और मैं इतना जानता हूँ कि जो <clears throat> एट प्रेजेंट जो कट ऑफ जारी है, चाहे वो छः सौ नंबर हो, छः सौ दस हो, छः सौ बीस हो, एक बहुत सिंपल सी बात आपको बता देता हूँ। <coughs> वो सिंपल सी बात यह है कि अगर आप सिर्फ, आप लोग सिर्फ अगर दस सालों के पेपर हर ऑप्शन को कंसिडर करते हुए अगर सॉल्व करते हैं तो मेरे हिसाब से that is more than enough, जो भी आपका स्कोर है वो अचीव करने के लिए। लेकिन उसमें आपका पूरा मन, तन और धन लग जाना चाहिए कि हाँ मैं, मैं ये कर रहा हूँ। आसान काम नहीं है ये, लेकिन ये काम पूरा इसलिए हो सकता है क्योंकि आपको पता है कि आपका ये फिक्स गोल है। नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट जो है वो खुद की एफिशिएंसी, अपनी पीक एफिशिएंसी तक क्यों नहीं पहुंच पाते? उन्हें पता ही नहीं होता कि मेरा एट द एंड कितना कंटेंट गोल है। तो कंटेंट स्पेसिफाई करना बहुत ज़रूरी है आपकी मैक्सिमम या पीक परफॉर्मेंस अचीव करने के लिए, वरना आप हमेशा क्या रहते हो, इस कंफ्यूजन में रहते हो, अरे यार इतना सारा पढ़ना है, हटाओ।
बात समझ रहे हैं ना आप लोग? कोई भी चीज़ आप छोड़ते कब हो तो आपको लगता है कि नहीं ये तो मेरे बस का नहीं है, लेकिन इन रियल देखा जाए तो सिलेक्शन हर स्टूडेंट के बस का है अगर वो कंटेंट को स्पेसिफाई कर लेते हैं कि मैं इतना कंटेंट ही पढ़ने वाला हूं। और अगर आपने उतना कंटेंट किया, मान लो मान लो आपने लास्ट ईयर एग्जाम दिया तो आपके ढाई सौ नंबर आए, लेकिन अब मैं कह रहा हूं कि आप सिर्फ दस सालों के पेपर करो मन से, हर ऑप्शन को ध्यान में रखते हुए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों में, हर कॉन्सेप्ट को समझते हुए, और आपने अब मेरी बात मानी, आपने एग्जाम दिया, तो इस बात की तो गारंटी है कि आप लास्ट टाइम से बहुत बेटर परफॉर्म करोगे। मान लीजिए कि आपने दस साल के पेपर सॉल्व किए और आप सेलेक्ट नहीं हुए, आपके नंबर आके रह गए फाइव एटी के आसपास या फाइव सेवेंटी के आसपास, तो पता है क्या होगा? आप में कॉन्फिडेंस होगा कि यार जब मेरा पिछली बार ढाई सौ नंबर था, मैं सिर्फ इतना सा पढ़ा, मेरे फाइव एटी मार्क्स आ गए, तो मैं सेलेक्ट क्यों नहीं हो सकता? तो सिलेक्शन के लिए बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, वो सोचते हैं कि मेरे डेढ़ सौ नंबर आ रहे हैं टेस्ट सीरीज में, या मेरे डेढ़ सौ नंबर आ रहे हैं लास्ट ईयर के एग्जाम में, अब की बार मैं साढ़े छः सौ ले आऊँगा। नहीं आएंगे। बेवकूफ़ी करना बंद करो।